जो बजट निकलकर सामने आया है उस पर आज हम चर्चा करेंगे। हमारे साथ कुछ खास मेहमान जुड़ चुके हैं। एक मजबूत पैनल ये है, मैं मानता हूं। विनय चौधरी जी प्रवक्ता बीजेपी हमारे साथ है, विनोद सिंह हमारे साथ कांग्रेस से हैं, रमेश मोहन श्रीवास्तव जी आम आदमी पार्टी से सीए भी हैं, अरविंद कठेरिया साहब समाजवादी पार्टी से हमारे साथ, और नितेश चौरसिया हैं, सीए हैं, अर्थशास्त्री मनीष गुप्ता जी भी हमारे साथ हैं। आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत स्वागत है और उम्मीद करता हूं कि इस बजट को आपने देखा, उत्तर प्रदेश के वित्त मंत्री सुरेश खन्ना जी को आपने सुना और आपको इस बजट में किस तरह की चीजें देखने को मिली हैं, कितना जो अनुमान लगाया था आम आदमी ने, जनता ने, उसके फेवर में ये बजट कितना है कितना नहीं, इस पर हम चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले जाहिर सी बात है आंकड़ों का खेल है और कहने को तो ये बहुत भारी भरकम बजट लगता है और जिसका पांच लाख बारह हजार आठ सौ साठ करोड़ बहत्तर लाख रुपये आंकड़ा है और उसके बाद जब जमीन पर उतरता है तो अलग अलग टुकड़ों में ये बजट उतरता है। राजस्व घाटे की भी बात होगी। हमारे साथ मनीष गुप्ता जी अर्थशास्त्री हैं, आंकड़ों के जानकार हैं, उनसे शुरुआत कर रहे हैं चर्चा की। मनीष जी, आंकड़े भारी भरकम हैं, ऐतिहासिक बजट और शिक्षा पर जोर है, स्वास्थ्य पर जोर है और पेंशन पर जोर है और जो महिलाएं तलाकशुदा हैं उनको लेकर, खासकर पीजीआई को लेकर, और बात करते हैं जैसे एयरपोर्ट के जीर्णोद्धार के लिए, एयरपोर्ट के लिए, मेट्रो कनेक्टिविटी के लिए लखनऊ में शुरू हो गया, कानपुर में शुरू हो गया, आगरा और और शहरों में भी विस्तारित करना है। किस तरीके से इन आंकड़ों को आप देखते हैं?
देखिए, जहां तक बजट की बात करें, तिरपन हजार करोड़ का बजट है। पिछली बार के मुकाबले 6.89 परसेंट ज्यादा का बजट है। उम्मीद की जा रही थी 8 से 10 परसेंट ज्यादा होगा, सवा पांच लाख करोड़ का बजट होना है, थोड़ा सा कम रह गया। वहीं अगर बजट के घाटे की बात करें तो आप देखिए, पिछली इस बार तिरपन हजार करोड़ का बजट घाटा बता रहे हैं और पिछली बार सैंतालीस हजार करोड़ का बजट घाटा था, तो कहीं ना कहीं सात हजार करोड़ का बजट घाटा बढ़ गया।
जी। हम्म।
लेकिन अगर आप पिछले वर्ष का अनुपूरक घाटे को जोड़ लेते हैं, उस जिसमें कि अठारह हजार करोड़ का लॉस था, तो सब मिला के देखें तो इस बार का जो बजट है वो पिछले बार के घाटे के मुकाबले कम घाटे में है, यानी कोई ग्यारह हजार करोड़ के लाभ में है अगर बजट घाटे और पिछले वर्ष के बजट घाटे की बात करें तो, तो उस हिसाब से देखेंगे तो प्रोग्रेसिव है।
जी।
अब बात करते हैं कि बजट में मेजर डिस्ट्रीब्यूशन क्या-क्या है। देखिए, आवास, शिक्षा और स्वास्थ्य, ये इन तीनों के नाम है ये बजट, जिसमें स्वास्थ्य में अगर हम जल योजना को भी जोड़ लें, स्वच्छता मिशन को जोड़ लें और मनरेगा को जोड़ें तो रोजगार बजट इस बार 6.89 परसेंट बढ़ाया गया, जबकि संभवतः 8 से 10 परसेंट की उम्मीद की जा रही थी।
जी।
ऐसे ही अगर हम बजट घाटे की बात करें तो पिछले वर्ष के मुकाबले करीब 7,000 करोड़ का घाटा बढ़ा है, लेकिन अगर पिछले वर्ष के अनुपूरक बजट को मिला लें तो लगभग 11,000 करोड़ से कम जो है घाटा हुआ है, तो उस हिसाब से कहें स्वच्छता, रोजगार और आपके किसानों ये आवास को दिया गया है। इसके अलावा स्वास्थ्य पर यह बड़ा फोकस कर रहा है। इसके अलावा जो सबसे बड़ी बात है, अगर हम राष्ट्रीय बजट को इससे कंपेयर करें तो देखें लॉजिस्टिक्स पर जिस तरीके से श्रीमती निर्मला सीतारमन ने फोकस किया था, मैं समझता हूं यहां भी बड़ा फोकस इस पर नजर आ रहा है। लगातार कई शहरों में मेट्रो करने के बाद और एयरपोर्ट की अगर व्यवस्था, जेवर एयरपोर्ट और अयोध्या की एयरपोर्ट की व्यवस्था हो रही है, इसका मतलब है कि लॉजिस्टिक्स और ट्रांसपोर्टेशन के सेक्टर में, चाहे वो पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन हो या वो मटेरियल गुड्स ट्रांसपोर्टेशन हो, दोनों में सरकार का फोकस और केंद्र का फोकस मिला जुला नजर आता है। इसका मतलब ये लगता है कि ये सरकार संभवतः केंद्र के कदम से कदम मिलाने, मिलकर चलने का प्रयास कर रही है। अगर अल्पसंख्यकों के लिए अगर आप देखते हैं कि फंडिंग की जा रही है, इसका मतलब है कहीं ना कहीं जिस तरीके से योगी आदित्यनाथ की छवि एक हिंदू नेतावादी छवि है, उसको तोड़ने की कवायद और साथ के साथ तीन तलाक पर जो केंद्र का अध्यादेश और कानून बना उसको मिलाकर पेंशन की घोषणा और उनके लिए करीब 1400 करोड़ का प्रोविजनिंग, ये मदरसों के लिए अलग से पैसा।
जी। हम्म। मदरसों के लिए पैसा, मदरसों के लिए पैसा है।
इसका मतलब वो ये कह रहे हैं कि पढ़ेगा इंडिया तो बढ़ेगा इंडिया, यानी मुसलमान भी पढ़े।
हाँ। हम्म।
मदरसा मतलब सिर्फ मुसलमान की बात होती है। यहां देखिए आप, अल्पसंख्यक बात नहीं हुई है, यह मदरसे की बात हुई है।
जी।
अब भाई अन्य अन्य अल्पसंख्यकों के भी शिक्षक स्कूल, स्कूल होंगे, लेकिन यहां सिर्फ मदरसों के लिए पैसे की व्यवस्था करने का मतलब यह बताया गया है कि आप, और सिर्फ मान्यता प्राप्त मदरसे की बात की गई है, इसका मतलब यह है कि मुसलमानों को राष्ट्र की मुख्य धारा से जोड़ने की ये कोशिश की जा रही है।
जी।
तीन तलाक पर पेंशन की योजना बना के ये बताया जा रहा है कि जो हम स्टेप ले रहे हैं केंद्र, राज्य सरकार उसमें आपको सपोर्ट करेगी।
ठीक। जी। जो भेदभाव का आरोप लगता था, विपक्षी पार्टियां आक्रामक रूप, हाँ, वो दिखाने की कोशिश है।
मैं समझता हूं उसको हटाने का प्रयास किया जा रहा है।
देखिए, हम काम के जरिए दिखा रहे हैं, जो हम हमने कहा सबका साथ सबका विकास और विश्वास की बात की, वो बजट में हमने रखा है। बजट में कोई नहीं कह सकता कि आपने नहीं दिया। आगे आपके पास आऊंगा सर। हमारे पास नितेश चौरसिया जी हमारे साथ मौजूद हैं, सीए हैं और आंकड़ों को जानते हैं भली भांति से। नितेश, आप इस बजट को किस तरीके से देखते हैं? आ, बहुत भारी भरकम बजट है, यूपी के इतिहास का सबसे बड़ा बजट पेश किया आज बीजेपी की सरकार ने।
बिल्कुल, मैं इसमें एक दो चीज़ें मैं आपको बताना चाहूँगा। एक तो सबसे पहले धन्यवाद करूँगा माननीय मुख्यमंत्री और वित्त मंत्री जी का। बजट इसमें कोई दो मत नहीं है, पूरे अभी तक के इतिहास का सबसे अच्छा, सबसे बढ़िया, सबसे ज़्यादा रकम का बजट है, पाँच लाख, लगभग सवा सवा पाँच लाख करोड़ का बजट।
जी।
इसके दोनों मत को अगर मैं देखूं, मैंने पूरा अगर बजट को समझा तो उसमें मुझे एक चीज़ समझ में आई कि आम आदमी को जब भी आम आदमी ये, ये इसका आप दूसरा सोर्स देखेंगे रेवेन्यू का पार्ट, तो वो कहीं ना कहीं आम आदमी के ऊपर आता है।
जी।
मैं इसमें एक चीज़ तो समझ पा रहा हूँ कि सरकार ने पूरे स्तर पे रेवेन्यू पे ही सिर्फ रिकरिंग नेचर के खर्चे को ही फोकस किया है।
हम्म।
अगर किसी भी बजट का मैक्सिमम पार्ट रेवेन्यू पे खर्च होता है तो वो बर्डन आम पब्लिक पे आता है।
जी। जी।
और सरकार अगर इसको कैपिटल एक्सपेंडिचर करती है, कैपिटल में खर्च करके और उससे रेवेन्यू को रिड्यूस करती है कि रेवेन्यू के जो पे होने वाले खर्चे कैपिटल से रिकवर हों, तो कहीं ना कहीं बर्डन आम आदमी पे कम पड़ते हैं।
हम्म।
तो सरकार को यहाँ भी फोकस करना चाहिए। सरकार ने एक चीज़ पे बहुत अच्छा फोकस किया। अभी पिछला मैं डाटा देख रहा था, एक साल में लगभग साढ़े बारह लाख करोड़ के आसपास बेरोजगारी का आंकड़ा आया है।
हम्म।
सरकार ने इस चीज़ पे बहुत अच्छा कदम उठाया, बारह सौ करोड़ रुपए का इनिशिएट लिया है। मैं इसको सराहनीय कहूँगा, अच्छा कहूँगा।
हम्म।
हाँ, लेकिन इसको और विस्तृत में इनको एग्जीक्यूट करना पड़ेगा, ग्राउंड पर लाना पड़ेगा कि इस बारह सौ करोड़ को लगा कैसे रहे। दूसरी चीज़, सरकार ने दो लाख करोड़ का बताया कि निवेश कर, निवेश आ रहा है।
जी।
क्या अब इसका कितना क्या फैक्ट है, कहाँ तक आया है, कहाँ तक इसको एग्जीक्यूट किया गया, किस कोने में? मैं आपको बताना चाहूँगा कि उत्तर प्रदेश के पूर्वी इलाके में बहुत जो ये इंडस्ट्री की ज़रूरत है, इंडस्ट्री होना और वहाँ के लोगों को कनेक्ट करना ये ज़रूरत है। अगर इस निवेश को वहाँ तक पहुँचाने में सरकार सक्षम होगी तो मैं मानता हूँ कि बजट अच्छा है।
जी। चुनौतियां तो हर वक्त रहती हैं, हर बजट में रहती हैं और धीरे धीरे हर काम को करने की कोशिश शायद होती होगी, क्योंकि बजट हर साल आता है और हर साल उम्मीदें लेके आता है। हम आगे बढ़ रहे हैं, अब राजनीतिक रुख इसका कर रहे हैं। जाहिर सी बात है बीजेपी के पास हम जाएं उससे पहले मुख्य विपक्षी पार्टी समाजवादी पार्टी है, आ, कठेरिया जी हमारे साथ हैं, उनके पास सीधे चलते हैं। अरविंद कठेरिया जी, किस तरीके से बजट को देखते हैं?
जी।
सबसे बड़ी बात तो यह है कि जो भेदभाव का आरोप लगता रहा है बीजेपी पर, खासकर योगी आदित्यनाथ पर, उन्होंने वो सब दीवारों को गिराने की कोशिश की है। सैफई का जिक्र, आजमगढ़ का जिक्र और साथ ही साथ मदरसों को, मदरसों के लिए पैसा और मुस्लिम तलाकशुदा महिलाओं के लिए भी पेंशन, हिंदू तलाकशुदा महिलाओं के लिए भी पेंशन। कोई नहीं कह सकता कि आपने इनको दिया इनको नहीं दिया। बताइए प्लीज।
निश्चित रूप से पंकज जी, आदरणीय योगी जी का बहुत बड़ा काल्पनिक बजट है। मैं इसे एक काल्पनिक बजट बोलूँगा और मैं जैसे कि देख रहा हूँ आपके बजट में, योगी जी के बजट में, कि युवा हब 50 करोड़ रुपया, सीएम आवास तीन सौ उनसठ करोड़ और किसान पेंशन योजना चौदह सौ उनसठ, अस्पताल स्थापना के लिए मात्र 30 करोड़ रुपया है।
जी। जी।
आप देख सकते हैं जिस तरह के इनके बजट में,
नहीं नहीं,
जिला स्तर का
हाँ,
ऐसा कहीं नहीं है।
नहीं।
कि अब एक अगर अगर एक छोटा,
हर जिले के लिए पचास करोड़ दिए, क्या बात कर रहे हो आप?
सत्तर करोड़,
आप पहले बोलने दीजिए,
हाँ,
सत्तर करोड़।
अगर आप एक हॉस्पिटल बनाएंगे तो कम से कम नॉर्मली 40 से 50 करोड़ रुपया का खर्चा आता है।
हम्म।
दूसरा, शिक्षित बेरोजगारों के लिए इन्होंने कि इन्हें जो कुछ करना चाहिए, बैंकों के लिए जो निर्देश देना चाहिए, जो आज बीए ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट बच्चे हमारे जो
पचास करोड़ हर जिले के।
जी।
बेरोजगार घूम रहे हैं, उन पे इन्होंने फोकस नहीं किया है। किसानों के लिए, किसानों के खाद की सब्सिडी के लिए और किसानों के लिए जो इन्हें लोन सुविधा दी जाती उस पर इन्होंने कुछ नहीं बोला है, कोई बजट नहीं दिया है।
जी।
इसके बाद जो हमारे एस सी एस टी और दलित बच्चे हैं, जिन्हें शिक्षा, स्वास्थ्य और वजीफे की आज ज़रूरत है, उस पर इनका कोई बजट नहीं है।
जी।
देखिए, ये निश्चित रूप से एक काल्पनिक बजट है, ठीक है, बहुत बड़ा बजट है, और अगर इस बजट को भी ईमानदारी से ये लागू कर दें तो हमारे उत्तर प्रदेश में फ़िलहाल काफ़ी लोगों को लाभ मिलेगा।
हम्म।
लेकिन इन्होंने किसान, बेरोजगार और किसानों के खाद के लिए और विशेष रूप से जो आज हमारी नहरें उत्तर प्रदेश में सूखे पड़ी हैं, पेयजल, सुनिए, पे पे, नहीं,
नहीं, कुछ तारीफ़ करने के लिए भी इस बजट में है तो आ, आपने कमियाँ गिनाई, तारीफ़ करने लायक क्या है वो गिना दीजिए थोड़ा।
बारह सौ अड़तालीस सौ,
तारीफ़ करने लायक है, मैं बता रहा हूँ कि इन्होंने
जी, स्वास्थ्य पर ज़ोर नहीं है,
मनरेगा में अड़तालीस सौ,
इन, इन
स्वास्थ्य व्यवस्था को बेहतर करने के
मनरेगा में अड़तालीस
देखिए, इनका जो बजट है
लिए जो बजट में प्रावधान किया गया है।
और रोज़गार में बारह सौ, छह हज़ार करोड़ का तो ये हो गया।
मुख्य रूप से शहरों पे केंद्रित है।
अच्छा,
हाँ, इनका जो बजट है
नहीं,
हाँ।
ज़्यादातर शहरों पे केंद्रित है। मेट्रो, ठीक है, मेट्रो चलेगी, निश्चित रूप से एक शहर का विकास होगा।
ये शहर की बात कर रहा हूँ।
लेकिन मैं आपसे जानना चाहता हूं कि जो बेरोजगार सुसाइड कर रहा है,
ग्रामीण योजना के लिए
जी।
जो परेशान है, जो किसान जिनको सब्सिडी देनी है और जिनके पास खाद और बीज के पैसे नहीं है, वो किसान, और
जी।
स्वच्छ भारत
जब तक हमारे देश का किसान आगे नहीं आएगा, हमारा देश तरक्की नहीं करेगा।
जी। जी।
और आदरणीय योगी जी को किसान और शिक्षा, स्वास्थ्य और बेरोजगारों पे ध्यान देना चाहिए, उसके लिए इनको बजट बढ़ाना चाहिए।
ये सब गाँव के लिए तो है।
तो वो तो सरकार शायद पहले ही बजट में, जब पहला बजट सरकार का आया था, कर्ज माफी कर दी थी उस दौर में ही, किसानों पर तो उसी समय से फोकस है।
देखिए देखिए निश्चित रूप से मैंने आपको कहा है कि ये घोषणा अनाउंसमेंट करने में और सब्ज बाग दिखाने में Bharatiya Janata Party के बड़े नेता बहुत आगे हैं, बहुत आगे हैं।
हम्म। अच्छा, विनय चौधरी, ठीक, विनय चौधरी जी,
आदरणीय मोदी जी ने भी बहुत हमारे देश को सपने दिखाए थे।
अच्छा,
हाँ, पंद्रह से बीस लाख करोड़, बीस लाख रुपया खाते में डालने के लिए कहा था।
चलिए ठीक, अच्छी बात आपने नहीं बताई ना।
आज आप देख सकते हैं कि पटल पे क्या है, बताइए।
अगर सौ बातें हुई हैं जनाब, उसमें कुछ अच्छी बातें भी होंगी, केवल विरोध करने के लिए विरोध करना ठीक नहीं ना।
देखिए, जो जो अच्छी बातें होती हैं तो उनकी उनकी प्रशंसा भी होती है।
हाँ, तो अच्छा तो अच्छा बताइए, बुरा बुरा बताइए, कैटेगरी तो बनाइए कम से कम, आप सब बुरा बता रहे हैं।
देखिए, फिलहाल तो मुझे, फिलहाल इनके बजट में मुझे बहुत ज़्यादा अच्छाई नज़र नहीं आती है, क्योंकि इन्होंने बेरोजगारों के लिए, किसानों के लिए, अब देखिए नहरें हमारे उत्तर प्रदेश की बिल्कुल सूखी पड़ी हैं, उसके सफाई के लिए कोई कोई व्यवस्था नहीं है।
जी। जी। हम्म। नहीं, किसानों की बात करने के लिए पवन खटाना जी बैठे हैं, वो बताएँगे, वो बताएँगे कि किसानों के लिए क्या हुआ और क्या नहीं हुआ और आज क्या सोचा जा रहा है इस बजट में।
ट्यूबवेल्स, सुनिए, हमारे इनके किसानों के लिए, किसानों किसानों के लिए ट्यूबवेल की व्यवस्था होनी चाहिए।
जी जी
आज योगी जी ने उस पर कुछ नहीं बोला।
जी जी।
बस।
पाइपलाइन व्यवस्था तैंतीस सौ
विनय चौधरी, मैं आपके पास सीधे आ रहा हूं। समाजवादी पार्टी जिस तरीके से अपने चश्मे से इस बजट को देख रही है, सवाल का जवाब दीजिए सर प्लीज।
सबसे पहले तो मैं जो हमारे उत्तर प्रदेश के वित्त मंत्री हैं सुरेश खन्ना जी और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी को मैं इस ऐतिहासिक बजट पे बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं देता हूं कि जो ये बजट है ये जन कल्याणकारी योजनाओं का बजट है।
जी
इस बजट में महिलाओं का, युवाओं का, मिडिल क्लास का, किसानों का, हर वर्ग का बाकायदा ध्यान रखा गया है।
जी।
इस वर्ग, इस बजट के अंदर कोई भी छूटा नहीं है। आपने देख रहे होंगे, सबसे पहले हमारे ऊपर आरोप लगता था, Bharatiya Janata Party के ऊपर आरोप लगता था कि हम लोग माइनॉरिटी के लिए कुछ नहीं करते। माइनॉरिटी के लिए आप देख रहे होंगे आज चार हजार चार सौ उन्यासी करोड़ रुपए का बजट आज पेश किया गया है, सिर्फ और सिर्फ माइनॉरिटी के लिए किया गया है। आपने देख रहे होंगे तीन तलाक महिलाओं के लिए कहते थे, महिलाओं के लिए Bharatiya Janata Party हमेशा कैसी है, कहती है कि हम लोग सशक्त बनाएंगे महिलाओं को। और आज आप देख रहे होंगे महिलाओं को पेंशन, जो तीन तलाक वाली महिलाओं उनको पांच सौ रुपए प्रति व्यक्ति, पांच सौ रुपए प्रति महिला उनको पेंशन दिया जा रहा है। इसके अलावा आप देख रहे होंगे सुकन्या योजना के अंदर बारह सौ करोड़ रुपए, जेवर एयरपोर्ट पे दो हजार करोड़ रुपए, एयरपोर्ट आगरा की हम बात करें दो सौ अस्सी करोड़ रुपए, अयोध्या एयरपोर्ट पे पांच सौ करोड़ रुपए और लखनऊ एयरपोर्ट में दो सौ छियासी करोड़ रुपए। मनरेगा, मनरेगा देखो कितना बड़ा प्रोजेक्ट था जो कि पुरानी पार्टियों के चला रहा था और उसको आगे लेके चल रहे हैं और अड़तालीस सौ करोड़ का मनरेगा के लिए दिया गया है। इसके अलावा गांव की हम बात करें, ग्रामीण के लिए दो हजार चार सौ चालीस करोड़।
मनरेगा तो आपका बंद चल रहा है, मनरेगा तो आपने बंद कर दिया है, मनरेगा आपका बंद चल रहा है और आप इतना पैसा कहां से लाएंगे?
मेरी बात कंप्लीट होने दो कठेरिया जी, कठेरिया जी, कठेरिया जी, कठेरिया जी, मैं कठेरिया जी समझने की कोशिश कीजिए।
देश में तो पैसे ही नहीं है। चालीस से पैंतालीस हजार करोड़ दोबारा मांगने जा रहे हैं केंद्र से, पैसा है नहीं, कहां से क्या करोगे?
कठेरिया जी, कठेरिया जी, मैं आपकी बात का जवाब दे रहा हूं, मैं आपकी बात का जवाब दे रहा हूं, मैं आपकी बात का जवाब दे रहा हूं।
ये सपना दिखाना बंद कर दीजिए आप।
आप, आप, आप आरोप लगा रहे हैं Bharatiya Janata Party के ऊपर कि
नहीं, मनरे, मनरेगा में है ना,
जी समझे समझे,
किसानों के लिए क्या किया है।
मनरेगा में
मैं बताना चाहता
मनरेगा
बजट दिया है
हूं
तो
साल।
कठेरिया जी, मनरेगा के लिए अड़तालीस सौ करोड़ रुपए, किसान ग्राम के लिए छह हजार, छह हजार दो सौ चालीस करोड़ रुपए।
और, और सुनिए, एक आपको मैं बता देता हूं, जो आप, आप, आप अल्पसंख्यक की बात करते हैं, सुनिए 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 सुनिए, अरे मुझे, मुझे याद है, बिल्कुल बिल्कुल निश्चित रूप से बजट में ध्यान रखा गया है, लेकिन
आपको समझना पड़ेगा, इसमें सब सबकी रक्षा की गई है। इस, इस बजट में सबका ध्यान रखा गया है। आप ये आरोप नहीं लगा सकते कि इस बजट में ध्यान नहीं रखा गया है। आप किसानों की बात करते हैं, किसानों के लिए प्रति व्यक्ति छह हजार रुपए प्रति व्यक्ति दिया गया है। इस आप पहले आप देख रहे होंगे। इसके अलावा सब्सिडी की बात करो, किसानों के ऊपर इलेक्ट्रिसिटी जो यूज करते हैं उस पर सब्सिडी है, खाद बीज पर सब्सिडी है, हर जगह सब्सिडी किसानों को मिली गई है।
उत्तर प्रदेश में जो सब्सिडी है, सुनिए, पचास पचास पैसे, पचास पचास पैसे की सब्सिडी आई है, दो दो रुपए, बारह रुपए, सत्रह रुपए, बाईस रुपए, इस तरह सब्सिडी आई है।
आप कह रहे हैं किसानों के लिए क्या किया गया है। Bharatiya Janata Party में सबका साथ सबका विकास की जो भारतीय जनता पार्टी राजनीति करती है उस पर Bharatiya Janata Party अड़ग है। अंत्योदय का जो नारा था Bharatiya Janata Party का, वो नारा आज भारतीय जनता पार्टी सफल कर रही है।
कहीं भी किसानों की मजबूत सब्सिडी नहीं आई है, समझे?
उत्तर प्रदेश के अंदर जो ऐतिहासिक बजट है, ये बजट से बेहतर कोई बजट हो ही नहीं सकता था।
और, और देखिए, बजट निश्चित रूप से बड़ा बजट है और अगर ईमानदारी से इस बजट को लागू कर दिया जाए तो काफी हमारे देश में और प्रदेश में सुधार आ गए।
नहीं, ए, एक चीज कठेरिया जी ने कही, वो नहीं, कौन सरकार, कठेरिया जी एक बात, अरविंद जी, कौ, कौन
देखो
देखिए,
सरकार है जो
आप, आपको आ,
आप, आप सुनिए सुनिए,
बजट को ईमानदारी से लागू नहीं करती?
आपको आपको कठेरिया जी ये समझना पड़ेगा।
अल्पसंख्यक, आप अल्पसंख्यक की बात करते हैं, सुनिए सुनिए, आप, आप चौधरी जी सुनिए, आप देखिए, आप उन्होंने अल्पसंख्यक के लिए सुमंगला योजना के लिए पैसा दिया है, अभी
आप, आप देखिए, प्रधानमंत्री मोदी जी ने देश के अंदर ये बजट लेके आए और पांच साल देश के अंदर काम किया, उसी को रूपरेख उस, उसी का ध्यान रखते हुए उत्तर प्रदेश के अंदर माननीय श्री योगी जी काम कर रहे हैं। योगी जी उसी के अनुरूप काम कर रहे हैं और आप आज देख रहे हैं जो बजट आया उस पर काम होगा,
चलिए ठीक है, ठीक है।
उन्होंने सिर्फ प्रस्ताव दिया है।
काम होगा उस पर।
आप सुनिए, अभी सिर्फ प्रस्ताव दिया है, अगर ये दे दें तब इस पे
विनोद विनोद सिंह, विनोद सिंह कांग्रेस से हमारे साथ है जी।
आप लोग
ईमानदारी और ऑनेस्टी
दिया जाता है जनाब, ये तो आप लोग,
आप लोग उत्तर प्रदेश
की जाएगी।
आप लोग भी बजट पेश करते आए हैं, आपकी सरकार भी रही है।
के अंदर, आप लोग कठेरिया जी उत्तर प्रदेश के अंदर सत्ता में रहे हैं, आपने जो बजट दिया आपने कितना कर दिया,
क्या घर में रखा था पैसा? लगाया तो होगा कहीं नहीं, कम लगाया होगा,
देखिए, अगर
आपने माइनॉरिटी के लिए कितना किया,
लगाया जरूर होगा।
सुनिए, हमारे समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री अखिलेश यादव विकास पुरुष हैं, आप उत्तर प्रदेश में जो समाजवादी पार्टी ने जो विकास का कार्य करके दिया है, आप देखिए, आपने पूरी महिलाओं की
आपने युवाओं के लिए क्या किया, आपने महिलाओं के लिए क्या किया? मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आप लोग पांच साल सत्ता में रहे थे।
तो जनता ने क्यों रिजेक्ट कर दिया आपको?
पेंशन, पूरी महिलाओं की पेंशन बंद कर दी,
जब विकास
जनता
समझे समझे?
किया था आपने तो जनता ने क्यों रिजेक्ट कर दिया आपको?
और हमने सारी मंडी, यमुना यमुना एक्सप्रेस और आपका लखनऊ एक्सप्रेस के आसपास हमने मंडी का सारी
यमुना एक्सप्रेस आपने नहीं
केवल आप आप
मंडी
बनाया, वो मायावती
केवल
सारी मंडियाँ बंद कर
जी ने बनाया है।
आप केवल आपको
दी, समझे?
नहीं नहीं नहीं।
अगर आपका इस तरह का ऐतिहासिक
हमने
कठेरिया जी अच्छी बात है,
बजट
किसानों के लिए खींच
आ,
था अच्छा बजट
बाग
आपने काम किया उसकी तारीफ है।
था आपको रिजेक्ट क्यों कर दिया जनता ने?
और लोन व्यवस्था की थी, वो आपने बंद कर दिया।
जनता इनाम देती है, जनता इनाम देती है, सत्ता सौंपती है।
मनरेगा से 20 परसेंट बेरोजगारी कम हुई थी, आपने उसको बंद कर दिया, उसको पैसा नहीं आप दे रहे हैं, समझे?
अगर काम में थोड़ा थोड़ा कोताही बरती है आपने तो सत्ता से बाहर का रास्ता जनता के हाथ में।
जी
यहाँ तो एम्पायर जो है, जो जज है, वो जनता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
कांग्रेस के नेता विनोद जी हमारे साथ हैं। किस तरीके से इस बजट को आप देखते हैं विनोद जी? क्योंकि विपक्षी पार्टियाँ अक्सर इस ताक में रहती हैं कि कोई मौका उनको मिल जाए। अब ऐतिहासिक बजट उत्तर प्रदेश में इतनी सरकारें बनी, आज तक किसी ने इतना भारी भरकम बजट पेश नहीं किया, सबसे बड़ा बजट है ये।
दे, देखिए दो बातें हैं। जनता का कल्याण हो सकता है जब कथनी और करनी में कोई समानता होगी।
जी।
2014 से Bharatiya Janata Party जिस परिपाटी पर, जिस राजनीतिक बहस की ओर बढ़ रही है, सिर्फ शोर शराबा, कोलाहल, इवेंट बड़ा बड़ा करके बड़ी बड़ी बातें, जुमले और झूठ के माध्यम से जनता को गुमराह करने का काम हुआ। कथनी और करनी में स्पष्ट अंतर इनके दिखता है। क्या हुआ स्टैंड अप इंडिया का बहुप्रचारित, क्या हुआ गुजरात मॉडल का, क्या हुआ आ, क्या क्या हुआ मुद्रा योजना, क्या हुआ डिजिटल इंडिया, क्या हुआ आ, आपका जो इन्होंने कहा इस बजट में तेईस एमओयू साइन हुए डिफेंस एक्सपो में। मैं पूछना चाहता हूं, जब इन्होंने इन्वेस्टर समिट किया था तब भी कितने सौ एयू साइन हुए थे एमओयू, उसका क्या धरातली सच्चाई क्या है? तो आखिर ये देश को आंकड़ों में उलझा के देश की जनता को अंततः कुछ नहीं हासिल होगा। देश को ठोस नीति निर्धारित कार्यक्रम के साथ धरातल पे कैसे लाना है, इनके पास अनुपालन की कोई व्यवस्था नहीं। इस सरकार में नीति, नियत और नैतिकता का घोर अभाव है। इन तीनों चीजों के अभाव में सरकारें केवल आंकड़ेबाजी में, जुमलेबाजी में, झूठबाजी में जनता को उलझाए रहेंगी।
जी।
इनके पास कोई स्पष्ट नीति नहीं है, न दिल्ली की सरकार में और उत्तर प्रदेश में तो कोई वित्तीय मामलों का जानकार है ही नहीं। ये केवल वाहवाही करने के लिए, विज्ञापन के लिए और इवेंट कंपनी के माध्यम से सरकार चला रहे हैं। जितनी भी एक एक पॉइंट बाई पॉइंट मैं मैं बता सकता हूं कि इनकी कहीं भी जवाबदेही आज तक पूरी नहीं हो पाई। शत प्रतिशत क्या, ये फिफ्टी परसेंट देने में भी हर मुद्दे पर पूरी तरीके से विफल रहे हैं।
जी। ठीक ठीक है। मनीष गुप्ता कुछ कहना चाह रहे हैं, शायद उनके पास वो इन्वेस्टर समिट को लेकर कोई आंकड़ा होगा।
मेरे पास दो बातें विनोद जी ने भी जैसे कहा, भाई एक तो आपने कहा दी, कह दिया कि राज्य सरकार के पास कोई वित्तीय जानकार नहीं है।
हाँ जल्दी से सर।
संभवतः कांग्रेस ये कहना चाह रही है कि उत्तर प्रदेश में जितने भी ब्यूरोक्रेसी है जो बजट बना रही है उन्हें वित्तीय जानकारी है ही नहीं।
हम्म।
संभवतः ये घोर ऑब्जेक्शनेबल पॉइंट है, ऐसा नहीं कहना चाहिए।
जी।
एक बात, ऐसे ही समाजवादी पार्टी के नेता कह रहे हैं काल्पनिक बजट है।
मैंने Bharatiya Janata पार्टी की बात की,
नहीं नहीं, मैं ब्यूरोक्रेसी की बात कर रहा हूं।
मतलब मैं ब्यूरोक्रेसी मैंने कहा नहीं, ब्यूरोक्रेसी आप कह रहे हैं ना, मैं तो Bharatiya Janata Party के लोगों की बात कर रहा हूं।
ऐसे ही ये कहते हैं काल्पनिक बजट है। नहीं, बजट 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 काल्पनिक ही होता है, कल्पनाओं को धरातल से कनेक्ट
तो देखिए, स्वीकार कर रहा है काल्पनिक,
हाँ,
करके।
स्वीकार कर रहे हैं काल्पनिक बजट ही
अरे
कल्पना में
होता
मैं
मत
है।
सही बात है
बात सुन
और
जाइए,
लीजिए भाई, आप बात
आपने
आंकड़ों के
आप समझने की
सुन लीजिए।
खेल में
कोशिश कीजिए
देश में
मत
ना
उनसे कहा जाता
आपने
उलझाइए।
क्या कहना चाह रहे हैं आप
करेंगे।
आप
सपना
समझना ही नहीं चाहते।
आप
दिखाया है।
अरे बजट फ्यूचर का
आपके पास
आप समझना ही नहीं चाह रहे
होता है यार, क्या बात कर
बेरोजगार
हम क्या कहना
रहे हैं?
मैकेनिज्म नहीं
इस
चाह रहे हैं वो।
है।
मैं
देश के युवाओं को, इस देश के
आप लगातार छह साल से देश की जनता को झूठ पे
बजट कल्पना,
बेरोजगारों को
झूठ झूठ पे झूठ
आप लोग
आपने सपना दिखाया।
बोलते जा रहे हैं।
अच्छा है, बहुत बहुत
विनोद जी,
अरे
आपके पास
धन्यवाद
सुनिए,
आप लोग
कोई स्पष्ट नीति नहीं है।
आपने ये माना
बजट
सत्तर साल देश की सत्ता में रहे,
क्या हुआ स्टैंड अप इंडिया का?
कल्पना को धरातल
क्या हुआ
देश की दिल्ली की
पर
डिजिटल इंडिया का?
सत्ता में आप सत्तर
बजट
उतारने का
क्या
साल रहे,
प्रयास है।
हुआ स्टार्टअप इंडिया का?
आपने दिल्ली के अंदर क्या कर दिया?
इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
क्या हुआ स्किल इंडिया का?
आप सत्तर साल देश के अंदर रहे, आपके अंदर क्या दिया?
आप बताइए स्किल इंडिया के माध्यम से, स्टार्टअप इंडिया के माध्यम
आपने सिर्फ़ और सिर्फ़
बस बस
से, डिजिटल
भ्रष्टाचार
बस बस बस, हो
इंडिया के
के अलावा कांग्रेस ने
गया हो गया,
माध्यम से
कुछ नहीं
ठीक ठीक है ठीक
लोगों
किया है।
है ठीक है ठीक है,
का क्या भला हुआ?
बेवकूफ़ बना रहे
आप
ठीक है, okay okay
लगाते भ्रष्टाचार के अलावा।
वैकल्पिक शिक्षा की बात करते हैं।
okay, Vinay Chaudhary, okay.
आप दुख है दुख है, हमें दुख
आज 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 शिक्षित शिक्षित
देखिए
है,
शिक्षित
हम मानते
दुख इस बात का है
बेरोजगारों की
हैं, ठीक है
कि
स्थिति
ना, ओके, एक एक करके बात करेंगे,
घोटाला नहीं हो रहा,
बदतर हो गई है।
एक एक करके बात करेंगे
निजी घोटाले नहीं हो रहे, मनमाने घोटाले नहीं हो रहे,
ऐतिहासिक बेरोजगारी से हम जूझ रहे हैं।
जनाब, एक एक करके बात करेंगे आप
घोटाले नहीं हो रहे।
ये सब आपके
लोग,
दुख है, दुख है हमें क्योंकि घोटाले
गलत नीतियों की वजह से हुआ है।
एक एक,
नहीं हो रहे इस सरकार में।
बिल्कुल घोटाले
ठीक है ना।
छह साल की सरकार के
कर रहे हैं।
विनय
ऊपर
आप सिर्फ़ घोटाले कर
चौधरी,
आप सिंगल कोई आरोप नहीं लगा सकते।
रहे हैं, आप सिर्फ़ बड़े बड़े इवेंट कर रहे हैं।
यूपी के अंदर तीन साल की सरकार के ऊपर सिंगल आरोप नहीं लगा सकते।
आप देश की जनता का हार्ड अर्न मनी टैक्स पेयर का पैसा बर्बाद कर रहे हैं।
आपको पता है मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री को घेरने के आपके पास कोई मुद्दा नहीं है, इसलिए आपको झूठ कसोट करके आप इस तरह की विचारधारा रखते हैं।
आप केवल धन उगाही कर रहे हैं। आप देश के साधन संसाधनों को बर्बाद करने का काम कर रहे हैं। देश की जनता के लिए आपके पास कोई
विनोद जी, विनोद सिंह, एक
देश
नियत नहीं है।
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, विनय चौधरी एक मिनट, एक एक मिनट,
की जनता ने 2019 के अंदर पूर्ण रूप से दोबारा से सत्ता में दिया। अगर दोबारा से नहीं दे रहे होते तो जनता निकार देती।
तो क्या आप मनमानी करेंगे?
आपको समझना पड़ेगा।
आप मनमानी करेंगे, आप मनमर्जी करेंगे, आप तानाशाही करेंगे, आप जुमला करेंगे, आप झूठ बोलेंगे।
मन, ये मनमर्जी नहीं है, ये तानाशाही थी सत्तर साल से, सत्तर साल से तानाशाही थी।
कहां गए दो करोड़ रोजगार? कहां गया काला धन?
केवल एक रिमोट सरकार चलती थी, रिमोट सरकार, रिमोट
कहां गया ऐतिहासिक स्तर पर
चलिए ठीक है, ठीक है।
सरकार चलती थी। याद होना चाहिए आपको सत्तर
बेरोजगारी का आलम देखिए, किसानों की
मनीष जी अपनी बात रखिए जल्दी
साल के।
समस्याएं देखिए, महिलाओं की
से इसी बीच।
अब मेरा दूसरा प्रश्न ये है,
हालत देखिए। आप हर मोर्चे पर
अब एक
अब मैं कांग्रेस
फेल हो
एक मिनट, एक मिनट विनोद जी,
भाई साहब, भाई साहब, अरे
पूरी तरीके से फेल हो
विनोद जी सुन लीजिए, आपके पास आ रहा हूं सर।
रुकिए, अब मेरा ऐसे ही एक प्रश्न ये है, जैसे ये कहते हैं डिफेंस एक्सपो किया गया, इन्वेस्टर एक्सपो किया गया, क्या हुआ?
हाँ जी, हाँ जी,
अरे भाई देश, इस देश
पिछली बार तो कुछ आया ही नहीं उसका।
एक मिनट रुकिए ना कटीरे जी।
में सुनिए, इस देश में कोई भी सरकार हो, चाहे कांग्रेस की सरकार हो, बीजेपी हो या समाजवादी पार्टी की, रुकिए ना यार, सुनिए
इन्वेस्टर समिट 2018 का जमीनी हकीकत क्या है आप
हाँ पूछ रहे ना,
सुनिए,
बताइए।
पूछ रहे हैं, पूछ रहे हैं, पूछेगा,
बहुत
अरे बोल अरे
मौका
प्रचारित किया गया,
बोल तो रहा हूं,
आएगा आपके पास।
उसमें कितने लोगों को यूपी के
अरे
अरे जनाब मौका आएगा, आप क्यों बीच में?
यूपी के रोजगारों को कितनी नौकरी मिली वहां पर, शिक्षित युवाओं को कितनी नौकरी मिली?
ठीक है, ठीक है, आपका आपका सवाल, आपका सवाल
यह सरकार पूरी
तो मेरा
बीजेपी
तरीके से
मेरा अरे
से है ना
गुमराह करने का काम कर रही है।
मेरा सवाल है आपसे,
पंकज जी
जी।
जब
एक
दुख तो इस बात का
अरे
सवाल, एक
है
मैं आगे बढ़ना है, आगे बढ़ना, आम
सवाल, एक मनीष जी, मनीष जी,
मेरा
आदमी पार्टी के नेता हमारे
मैं आपसे
प्रश्न सुन लीजिए, मेरी बात सुन लीजिए पहले, नहीं नहीं नहीं, पहले मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए पहले।
साथ है, किसान नेता हमारे साथ है, आपने समझता क्यों नहीं है?
मेरा कहना यह है, इन्वेस्टर समिट, डिफेंस एक्सपो, नहीं
देखो आपकी बात जब सुनी जाएगी, आप सुनो मेरी बात।
जब कुछ करके दिखाएंगे आप,
पहले मेरी बात सुनी जाएगी ना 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 ना,
आपकी बात, आप, आप
धरातल पर कुछ करके दिखाएंगे।
अरे बहुत पहले
यहाँ पार्टी
आप केवल कागजी कार्रवाई
बात,
आप
करते
पहले मेरी बात सुनिए।
यहाँ, आप
रहेंगे, देश की जनता
आप बात का
यहाँ पार्टी मत बनिए।
को जूझने के लिए
उत्तर कैसे देंगे
विनय चौधरी सुन लीजिए,
मजबूर करेंगे।
जब तक मेरी बात नहीं
कर रहे हैं।
देश के
विनय चौधरी,
बताएंगे? आपको मेरी
किसानों की हालत बद से
आप यहाँ
बात नहीं पता,
विनय चौधरी प्लीज,
अर्थशास्त्री हैं, आप
बदतर है।
विनय चौधरी प्लीज,
आपको बात सुननी पड़ेगी पहले, आपको बात
अर्थशास्त्री के हिसाब से बोलिए।
विनय चौधरी सुन लीजिए सर,
अरे ऐसे
सुननी पड़ेगी पहले,
नहीं नहीं,
सुन लीजिए, सुन लीजिए।
आप
पहले आपको बात सुननी
और
अरे आप
पड़ेगी।
विनोद, विनोद सिंह आप भी सुन लीजिए प्लीज,
उधर उठाओ पार्टियों की तरफ,
अब मैं ये कह रहा हूं,
सुनिए सुनिए सुनिए।
आप अर्थशास्त्री बनकर आओ यहाँ पर।
एक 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 बात बताइए, एक किसान नेता बैठा हुआ है, हम बजट की बात कर रहे हैं, अब ठीक है आपका ये कहना जायज है क्या हुआ क्या नहीं हुआ, आप सवाल पूछने के हकदार हैं, ठीक है, लेकिन उस बीच आप सुनेंगे भी तो सही, आप सुनेंगे भी तो सही। पवन जी आपके पास में आ रहा हूं, किसानों को लेकर क्या दिखा आपको बजट में, और जब से सरकार बनी पहले ही बजट में कर्ज माफी का जिक्र हो गया था।
देखो, सबसे बड़ी बात यह है पंकज जी, जो यहाँ पर जो चर्चा चल रही है उसको लेकर के सबसे बड़ी बात हमें सोचना चाहिए कि आज प्रदेश में बजट आ रहा है। पिछले बजट में इन्होंने क्या-क्या चीज घोषणाएं की थी और उसको जिस पैसे को इन्होंने जिस चीज में दिया उसको कितने मद में इन्होंने खर्च किया, ये भी उसमें क्लियर होना चाहिए कि आप पहले आप सुनिए एक मिनट, आप यहाँ सरकार की पोजीशन बोल रहे हो या अर्थशास्त्री हो?
तो डाटा बताओ ना, डाटा कहाँ है आपका? मैं डाटा की पोजीशन पूछ रहा हूं, आप सिर्फ बात बता रहे हैं, कोई आंकड़ा दीजिए।
पहले आप सुनिए, पहले आप यहाँ सरकार की तरफ से बोल रहे हैं या अर्थशास्त्री की तरफ से
केवल
मैं
बोल रहे हैं?
आंकड़े, जमीनी
आपने बोल
आंकड़ा, आंकड़ा
आपको
पहले
क्या है,
लिया,
हवाई आंकड़े
सुन लीजिए,
अब जिसका नंबर है
आपके
आंकड़ा क्या है,
अरे पहले
उसको बोलने तो
पास हैं, आपके पास जमीनी आंकड़े
सुनो, अरे
दीजिए।
होने चाहिए,
यार
आंकड़ा तो लाओ
ये
आप,
हवाई
गलत बात है।
आप
एक एक
आंकड़ों के आधार पर आप डिबेट कर
पहले
आप, आप, आप
रहे हैं।
आप
बीच में, आपको किसी ने नहीं
अरे आप
यहाँ सरकार की तरफ से
रोका,
बिना
बोल रहे हैं या
आपको
एक एक करके
आंकड़े के
बीच में
नहीं, नहीं, आपके बीच में कौन बोल रहा है?
यह इजाजत नहीं दूंगा कतई भी।
आप सरकार की तरफ से पर,
देखिए जनाब,
आप केवल कागज
यहाँ
सब्र
के आंकड़े
प्रेजेंटेशन सरकार की तरफ
का बांध टूटता है एक
प्रस्तुत करेंगे,
से कर रहे हैं क्या?
बार।
आंकड़े दे रहा
न सामाजिक और राजनीतिक आदमी धरातल पर मिलता है,
अरे आंकड़े, आंकड़े तुम कौन होते हो लेने वाले हमसे?
आंकड़े
रोज सैकड़ों
विनोद जी, विनोद
तुम होते कौन हो आंकड़े
आदमी से रोज
जी,
आंकड़े
लेने वाले?
मिलता है,
आंकड़े।
तुम होते कौन हो
विनोद जी एक मिनट,
वस्तु स्थिति जानता है।
आंकड़े लेने वाले?
विनोद सिंह,
अरे भाई
तुम अर्थशास्त्री हो, सरकार हो, क्या हो आप?
विनोद सिंह सुन लीजिए, सुन लीजिए। मनीष गुप्ता जी आप भी सुनिए, सुनिए प्लीज, बोलिए।
सर्वप्रथम मैं ये कहना चाहता हूं कि जो भी बजट आए किसी भी सरकार का है, उसको ये क्लियर करना चाहिए कि अगर हमने इस मद में इतने पैसे रखाए तो उसका हमने इतना खर्च किया और इतना हमारे पास वापस आ गया।
जी, जी,
आज कह रहे हैं पांच लाख करोड़ रुपए, पांच लाख हजार करोड़ रुपए का हम वो लेके आ गए, सबसे बड़ा बजट लेके आ गए, इसमें से पचास परसेंट भी खर्च नहीं होता।
जी,
आप पिछली स्थिति उठाकर देखिए, जो आपने फसल बीमा योजना निकाली उसमें पंद्रह हजार करोड़ रुपए आपने सिर्फ और सिर्फ कंपनियों को दे दिया, किसान को क्या मिला उस बात पर गौर कीजिए।
हम्म, जी,
आप जो कहते हैं कि हम एमएसपी बढ़ाएंगे, पूरे देश में, मैं पूरे देश की बात कर रहा हूं, प्रदेश की भी बात कर रहा हूं, पूरे देश में और प्रदेश में कहीं भी एमएसपी पर किसान की खरीदारी नहीं हो रही। उस पर एक घोषणा होनी चाहिए थी कि एमएसपी से कम रेट पर खरीदारी नहीं होगी, अगर होगी तो किसान को उसके डायरेक्ट उसके खाते में उसका पैसा पहुंचाया जाएगा। वो बजट में प्रावधान होना चाहिए।
जी, जी,
जो आप तीन साल से सरकार में बैठे हैं, यहां पर जो भाजपा के जो प्रवक्ता जी हैं वो एक बार बता सकते हैं कि जो दो हज़ार बाईस में इन्होंने कह रखा है कि हम किसान की आय दूनी करेंगे, उसका नियम क्या है?
हम्म, दोगुनी करेंगे।
आप तीन साल में गन्ने का एक रुपया नहीं बढ़ाते हैं, आप चौदह दिन का पेमेंट नहीं कराते हैं, और आप क्या ये कहते हैं कि तीन साल में बिजली की दर नहीं बढ़ी? क्या आप ये कहते हैं? अरे आप सुन तो लो पहले, आपका नंबर आएगा।
बाईस में अमित शाह जी कह देंगे वो तो जुमला
ठीक,
आप सुनिए जी,
था, जुमला।
नहीं नहीं नहीं, एक minute please, please
कांग्रेस वाले, हमें आपकी पता है,
बारी बारी बोलिए।
please, Vinod, Vinod, Vinod Singh साहब, कठेरिया जी प्लीज, मैं आपके पास आ रहा हूं, आ रहा हूं विनय आपके पास आ रहा हूं और आप ही ने जवाब देना है।
आप साठ साल बोल चुके, आप सुन लो पहले हमारी। अब हमारा कहना यह है कि जब आपने बिजली की दर हर साल बढ़ाई, जब आपने बिजली की दर हर साल बढ़ाई, खरपतवार के रेट हर हमेशा बढ़ाए, आपने जो यूरिया डीएपी है उसके रेट हमेशा बढ़ाए, डीजल के रेट हमेशा बढ़ते हैं।
गुप्ता जी एक मिनट रुक जाइएगा प्लीज। जी, जी, जी,
आप एक बात बताइए, ट्रैक्टर के टायर पर अट्ठाईस परसेंट जीएसटी लगाया जाता है, तो कैसे मान लिया जाए कि किसान को लाभ मिलेगा, किसान की आय दूनी होगी?
जी, जी,
अगर आप ग्यारह सौ रुपए से सत्रह सौ रुपए का आप रेट अगर एमएसपी कागज पे करके दिखाते हो तो उसका मतलब ये नहीं है कि उसकी खरीदारी उसकी आठ सौ में भी नहीं होती।
ठीक है
सबसे बड़ी बात है खरीदारी होनी। क्या हो रहा है देश में?
जी,
आप कहते हो भ्रष्टाचार मुक्त होगा, आप अपनी गरेबान में झांक कर देखिए, बगैर किसी एक भी ऑफ़िस में जो पहले पाँच सौ रुपए में काम होता था, वो दो हज़ार रुपए में काम हो रहा है।
जी। ठीक ठीक है। ठीक है, विनय जवाब दीजिए सर।
आप कहते हो भ्रष्टाचार खत्म कर दिया आपने, अपने
आपको
विनय चौधरी
अंदर
समझना
जवाब दे रहे हैं।
झांकिए।
पड़ेगा, आपको
आप सुनिए आप सुनिए
अगर आप
आपको
आप सुनिए
नहीं समझे,
समझना पड़ेगा जो सत्तर
आप सुनिए।
आप सरकार की तरफ़ से बोल रहे हैं और यहाँ जवाब आपसे लिया जाएगा।
सत्तर साल का, सत्तर साल से जो पूरे देश की हालत खराब कर रखी थी, उसको करने में समय लगता है।
यहाँ कांग्रेस सपा, यहाँ कांग्रेस और सपा से जवाब नहीं लिया जाएगा।
आप पवन जी पवन जी आपने अपनी बात रख ली, पवन जी आपने अपनी बात रख ली, पवन जी आपने अपनी बात रख ली,
और पहले जानकारी रखो अपनी अंदर कि आप बोले, आप सुनिए बीजेपी वालों, आपको 325 सीट दी है तो ये देश के किसान ने दी है, देश के मजदूर ने दी है। और आप इसकी भूल में मत रहना कि अगर 60 साल की कांग्रेस को एक किसान उखाड़ सकता है तो पाँच साल की बीजेपी को भी नेस्तनाबूद कर सकता है।
बिल्कुल दिए। देव
आप अगर आपने किसान का कार्य नहीं किया तो इलाज करा जाएगा सरकार का, ये समझ लो आप।
दे, देवतुल्य जनता ने जो देवतुल्य जनता ने जो दोबारा से सत्ता में बिठाया है, वो काम भारतीय जनता पूर्ण रूप से कर रही है।
अगर आप समाप्त को, हाँ सरकार, आप किसान, आप किसान के हित में कोई निर्णय नहीं ले रही।
और आप बार बार पूछ रहे हैं कि क्या किया है, मैं आपको बार बार बताना चाहता हूं, इससे पहले जो सत्तर साल की जो गंदगी थी, देश को समय लगता है निकालने में, प्रधानमंत्री मोदी जी को समय लगता है, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को समय लगता है, आपको समझना पड़ेगा।
देखो आज मुजफ्फरनगर में आंदोलन चल रहे हैं पूरे।
तो नब्बे से जब मंडल कमंडल की राजनीति का दशक प्रारंभ हुआ था, तब से लेकर के आज तक मैं राजनीति को देखता आ रहा हूँ।
जी।
मुझे नहीं याद है कि किसी भी सरकार के किसी भी बजट ने सात विश्वविद्यालय और 28 नए मेडिकल कॉलेज खोलने की बात की। उत्तर प्रदेश की जितनी पॉपुलेशन है, जितना बड़ा राज्य है, वहाँ इस तरह की घोषणा निश्चित रूप से स्वागत योग्य है। आम आदमी पार्टी का हूँ तो शिक्षा और स्वास्थ्य के लिए अगर कोई भी सकारात्मक कदम उठाया जाएगा तो उसकी मैं तारीफ तो अवश्य करूँगा।
जी।
अब इतने में
पार्टी के नज़रिए से बजट कैसा दिख रहा है आपको?
अब पार्टी के नज़रिए से अगर मैं बजट की बात करूँ,
ये तो आपकी निजी भावना हो गई, आप उत्तर प्रदेश से आते हैं इसलिए।
जी पार्टी के नज़रिए से बात करूँ तो इस बजट में ठीक है कि बहुत बड़ा बजट है, लेकिन कुछ संकीर्णता दिखाई दे रही है। आप देखें, गोरखपुर, लखनऊ, कानपुर, आगरा, दिल्ली, इस लाइन पर यूपी को समेट दिया गया है।
जी।
मेट्रो गोरखपुर में, एयरपोर्ट आगरा में, मेट्रो कानपुर में, लखनऊ में, एयरपोर्ट अयोध्या में। अरे जनाब, बुंदेलखंड किधर गया? सोलर बुंदेलखंड को एकदम से इग्नोर कर दिया गया, इतनी बड़ी पॉपुलेशन, उसके लिए कहीं कोई योजना नहीं बनाई गई।
जी।
झांसी का क्या होगा, ललितपुर का क्या होगा। सोलर पावर के लिए मैं देख रहा हूँ 20 करोड़ रुपए दिए जा रहे हैं।
जी।
अरे केंद्रीय बजट के साथ तो आपने सुरताल मिलाया ही नहीं। पूरे बुंदेलखंड में आप चाहें तो जबरदस्त सोलर पावर का दोहन कर सकते हैं, वहां तो सूर्यपुत्र बन सकते हैं आप, परंतु उत्तर प्रदेश सरकार ने इस बजट में कम से कम और इसके पहले के बजट में भी इस दिशा में कोई काम नहीं किया, जबकि उन्हें करना चाहिए।
जी। जी।
अब मैं आता हूं कानून और व्यवस्था पर। एक बहुत बड़ा मुद्दा है।
हाँ थोड़ा जल्दी सर प्लीज़।
पुलिस के लिए बजट इन्होंने जो दिया है 600 करोड़ का दिया है, मॉडर्नाइजेशन के लिए 122 करोड़, साइबर क्राइम पे 3 करोड़। मुझे बताइए, इतना बड़ा राज्य है, जितनी पुलिस पर थाउज़ेंड होनी चाहिए उतनी पुलिस की व्यवस्था नहीं है।
हम्म।
तो रिक्रूटमेंट अब आधुनिकीकरण 303 राइफलों को यूपी सरकार ने डिस्पेंस विद करने का फैसला किया कि अब उनको हटाएँगे।
पुलिस आधुनिकीकरण का ज़िक्र तो किया बजट हाँ। जी।
तो उनके मुकाबले जो नई राइफलें या जो नए अस्त्र शस्त्र खरीदे जाएँगे, क्या वो 122 करोड़ रुपए में हो जाएँगे? और अगर 122 करोड़ रुपए आप अस्त्र शस्त्र पे ही खर्च कर देंगे तो उनकी नई ट्रेनिंग कहाँ से करेंगे? नए तरीके के ज़माने में नए तरीके के अपराध भी हो रहे हैं और उन अपराधियों की मानसिकता का मुकाबला करने के लिए पुलिस को बढ़िया ट्रेनिंग भी देने की ज़रूरत है।
जी।
तो मैं समझता हूँ यहाँ पे इन्होंने कम दिया है। शुगर केन का प्राइस 325 है, मैं इससे असहमत हूँ।
जी।
एक तो इसे और बढ़ाया भी जाना चाहिए, दूसरी तरफ जो उनके किसानों का बकाया पैसा है उसकी वापसी की कोई ऐसी व्यवस्था होनी चाहिए जिससे कम से कम किसान बेचारा आत्महत्या ना करे, उसके लड़की की शादी होने के लिए उसके पास टाइम से पैसा आ जाए।
हाँ विनय नोट करिएगा, आप आपके पास आऊँगा हाँ। हम्म। ठीक। जी।
तो कुछ जगहों पे इन्होंने कमी की है और कुछ जगहों पे इन्होंने ठीक काम किया है।
ठीक है विनय चौधरी।
देखो, ये समझने की जरूरत है आपको। जैसे हम लोग पूरे जब सबका साथ सबका विकास की बात करते हैं तो हमें सबका ख्याल रखना पड़ेगा।
जी।
आप ये कहो कि उत्तर प्रदेश के अंदर आपने एक निश्चित एक शहर की बात करें तो वो नहीं चलेगा। हाँ, आपको उत्तर प्रदेश के सर्वांगीण विकास की हमें बात करनी पड़ेगी। उत्तर प्रदेश के अंदर जो शहर जहां आप, आप देख रहे होंगे जहां रोजगार या पर्यटन के लिए जहां ज्यादा व्यवस्था है, जहां ज्यादा व्यवस्था चाहिए उसके लिए काम कर रहे हैं। जहां पे आपने देखा होगा लखनऊ की बात की है, इवन आगरा की बात की है, कानपुर की बात की है, तो इन जो मेट्रो सिटी को इनका जो मेट्रो सिटी का रूप दे रहे हैं तो ये बड़ी बात है। इससे पहले सरकारों ने क्या किया, लेकिन एटलीस्ट ये इतना बड़ा उत्तर प्रदेश के अंदर बदलाव की राजनीति कर रहे हैं, ये बहुत अच्छा संदेश है, मैं आपको कहना चाहता हूं। दूसरा, इन्होंने बात की कि भैया लड़कियों के लिए, महिलाओं के लिए क्या किया। मैं आपको बताना चाहता हूं, महिलाओं के लिए पहले से इक्यावन हजार रुपए की सहायता राशि के तौर
जी।
मैंने मैंने महिलाओं की मैंने मैंने नहीं किया, मैंने महिलाओं की बात नहीं।
पर ट्वेल्थ, मैं, मैं फिर अपनी तरफ से मैं बात रख रहा हूं अपनी, इक्यावन हजार रुपए की सहायता राशि के तौर पे ट्वेल्थ पास आउट करके पहले से ये निश्चित है कि ये इक्यावन हजार की राशि दी, सहायता राशि दी जा रही है।
हाँ हाँ जी, हाँ जी।
जी।
और इसके अलावा हायर स्टडी के लिए उत्तर प्रदेश सरकार और
नहीं साइबर क्राइम और पुलिस के आधुनिकीकरण के लिए जो प्रावधान रखा गया है उसको किस तरीके से देखते हैं आप?
सर मैं आ रहा हूं सर, मैं सर मैं आ रहा हूं सर मैं आ रहा हूं, मैं बिल्कुल वहीं आ रहा हूं। जो पुलिस विभाग की बात की, 600 करोड़ का वहां पर आवंटन किया गया है। इसके अलावा साइबर क्राइम की बात की, हम मान सकते हैं हाँ तीन, तीन करोड़ की बात हुई है, शायद वो बजट थोड़ा बहुत कम ऊपर नीचे होगा, लेकिन हमें यहां सबका ख्याल रखना है। केवल आप एक निश्चित आप बात करोगे भैया केवल साइबर क्राइम के लिए नहीं है, आपको ये समझना पड़ेगा भ्रष्टाचार पे अंकुश लगाने का काम सिर्फ और सिर्फ योगी सरकार ने किया है। आप देख रहे होंगे पांच साल पहले जो सरकार उत्तर प्रदेश के अंदर थी, मैं सपा सरकार की बात कर रहा हूं, आपने देखा होगा किस तरह की वहां पे एफआईआर दर्ज नहीं होती थी।
जी।
किसी भी थाने में चले जाइए महिलाओं की कोई सुनवाई नहीं होती थी।
ठीक ठीक है कठेरिया कठेरिया जी जल्दी से अपनी बात रखिएगा प्लीज़।
शाम को छह से सात बजे के बाद में महिला वहां से निकल नहीं, निकल नहीं सकती थी।
मेरे कान में इशारा हो रहा है प्लीज़। ठीक ठीक अरविंद कठेरिया।
लेकिन आज व्यवस्था इस तरह की की हुई है, सबको एक डर बना रखा है कि भैया अगर हम यहां गलत काम करेंगे तो हमें यहां पर योगी सरकार है
मैं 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 अपने मैं
ठीक है विनय।
वहां कड़ा जवाब देना पड़ेगा।
बिल्कुल।
मैं अपने साथी की बात काट रहा हूँ।
नहीं, एक बात मैं उठा दूं, एक
अभी अभी
नहीं एक मिनट श्रीवास्तव जी थोड़ा जल्दी में प्लीज़ हाँ।
भाई साहब एक मिनट,
अच्छा।
मैं बात काट रहा हूँ कि अभी ये सपा सरकार से कंपैरिजन कर रहे थे।
जी।
मैं आपको बताना चाहता, अभी मैं योगी जी का आ, भाषण सुन रहा था कि शहरों पे शहरों पे विशेष जोर।
हम्म।
निश्चित रूप से Bharatiya Janata Party के लोग और नेता शहरों पर अधिक जोर दे रहे हैं।
जी।
ये महिला जो अभी बात कर रहे थे, हमारे विकास के कार्य सबसे अधिक हुए महिला पेंशन पे, नहरों पे, ट्यूबवेल्स पे और शिक्षित बेरोजगारों पे, और विशेष रूप से आज हमारा जो किसान जानवरों से परेशान है उसके लिए इन्होंने कोई रास निर्धारित नहीं किया है।
जी। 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 हम्म। पवन खटाना जी। पवन खटाना जी जल्दी अपनी बात रखें
और
आप आप आप
सर।
हम कहना चाहते हैं कि भारतीय जनता
आप आप ये कह रहे हैं कि रोज़गार पे कुछ नहीं किया।
ठीक है।
पार्टी, एक मिनट, Bharatiya Janata Party महिला विरोधी, किसान विरोधी और नौजवान विरोधी सरकार है।
विनय थोड़ा सा रुकिएगा प्लीज़। ठीक ठीक है ठीक। खटाना जी।
देखो, किसान बहुत बड़ी आस लगाकर बैठा हुआ है, जो अभी हमारे आम आदमी पार्टी से प्रवक्ता भाई बैठे हुए हैं यहाँ पर, रमेश मोहन जी, उन्होंने बहुत अच्छी बात रखी है कि किसानों का तीन साल से जो गन्ने का भुगतान इन्होंने कहा था कि हम चौदह दिन में पेमेंट कराएँगे, वो पेमेंट आज तक नहीं हुआ।
हम्म।
जो गन्ना मंत्री जिस शुगर मिल से आते हैं, मिलकपुर से, उसका पेमेंट तक का किसान का नहीं हो पा रहा है।
जी।
उसका बजट में कोई प्रावधान इनके पास नहीं है। आज हम ये सोच रहे थे कि बजट में वो भी कुछ लेकर के आएँगे।
हम्म।
दूसरा जो एयरपोर्ट के लिए कह रहे हैं, बड़ी अच्छी बात है कि आप एयरपोर्ट पे जेवर पे दो हजार रुपए, दो हजार करोड़ रुपए दे रहे हैं और आप उसे बढ़ा बनाना चाहते हैं, लेकिन जो जेवर एयरपोर्ट तक पहुँचने के लिए 2009 से जो नोएडा के किसानों ने जमीन दी है उनका मुआवजा आज तक नहीं दिया गया।
जी। ठीक।
सरकारों ने छला है पहले और आपको आज पूर्ण रूपेण यहाँ एमपी और विधायक बना करके भेजे हैं, तो इस बात पर भेजे, उनके लिए भी कोई प्रावधान होना चाहिए था, उनका पैसा भी सरकार को देना चाहिए था। भाई जेपी ग्रुप को अगर आप खत्म करके आपके पास जमीन आ गई तो उसका पेमेंट कौन करेगा?
ठीक है। ठीक है। मैं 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 आऊँगा आपके पास, थोड़ा वक्त थोड़ा वक्त दीजिएगा।
वो भी बजट में प्रावधान होना चाहिए था इनका।
नीतीश चौरसिया, मैं आपके पास आ रहा हूँ।
दूसरा जो दूसरा एक चीज पर और मैं विशेष ध्यान दूँगा कि जो हमेशा लास्ट टाइम पर सर्दियों शुरू होने पर यह कहा जाता है।
हाँ किसान, बेरोजगार, ग्रामीण और शहरी के बीच में फंसता बजट।
जी। इसमें मैं बहुत सही आपने मुद्दा मुझे दिया है। मैं चाहता भी था कि इस पर अपनी बात रखूं।
जी।
मैं आपको एक चीज़, उत्तर प्रदेश का जो मुख्य है, मुख्य धारा जो हर परिवार से जुड़ा हुआ है वो है किसान।
जी।
किसान और किसानी ये पूरे हर एक परिवार से कहीं ना कहीं ताल्लुकात रखता है और कहीं ना कहीं जो खाने और कमाने की जरिए का जरिया जो है वो किसानी है।